हाँ भाई Asma, तुम्हारे तो वारे न्यारे हैं। हम दोनों एक ही उम्र की हैं और शादियां भी आगे पीछे हुई, मगर तुम बड़ी नसीबों वाली हो। यानी साल के बारह महीने ताज़ा फल और सब्जियां मिलती हैं, खालिस मक्खन, दूध और हर तरह के दही, मज़े मज़े के पनीर और सीरियल्स भी। अरे सुन के मुंह में पानी आ रहा है। हाँ भाई, सुना है America बहुत खूबसूरत है, तुम तो जन्नत में रह रही हो। सब नसीबों के खेल हैं। अब देखो ना, तुम्हारी शादी America में बैंक के किसी आला मुलाजिम से हुई और मेरी मेरी पाकिस्तानी मामूली कैशियर से। मत पूछो जिंदगी कैसे गुजर रही है। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
मैंने आज एक फैसला किया है,
कैसा फैसला?
यही कि मैं जवेरिया की शादी किसी ऐसे शख्स से करवाऊंगी जो America में रहता हो। हमारी इकलौती बेटी के बहुत ठाठ होंगे जब वो गोरे और गोरियों की शाना बशाना ट्रेन में और सबवे में सफ़र करेगी, खूबसूरत मकामात की सैर करेगी, उसका बड़ा सा आरामदेह घर होगा। बस ऐश ही ऐश होंगे Asma की तरह। फिर उसकी जचगी होगी ना तो मैं भी America जाऊंगी और अपनी आंखों से दुनिया में बसी जन्नत को देखूंगी। आखिर ये कमेटियों के पैसे कब काम आएंगे? एक टिकट तो आ ही जाएगी।
बस करो, जो अल्लाह ने दिया उसका शुक्र अदा करो, दूसरों की तरफ हसरत से मत देखो।
ये जिंदगी मैं कैसी काट रही हूँ कोई क्या जाने। आपकी तनख्वाह में बड़ी मुश्किलों से गुजारा होता है। अपने और जवेरिया के कपड़े खुद सीती हूँ। मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी को भी ना तंग दस्ती में रहना पड़े। कल आरिफ भाई आए थे जब आप ऑफिस में थे, वो बता रहे थे कि उनके पड़ोस में पिछले दो साल से कोई आदिल नामी शख्स एक महीने के लिए पाकिस्तान आता है और वहीं पर वो कोई किराए के मकान में रहता है। America में उसका बहुत बड़ा कारोबार है और अपनी दुकानें भी हैं, और वो किसी पाकिस्तानी लड़की से शादी करना चाहता है।
तुम क्या कहना चाहती हो?
दरअसल मैंने आरिफ भाई से कह रखा था कि उनके जानने वालों में कोई America में रहता हो और अच्छा लड़का हो तो मुझे ज़रूर बताएं। क्यों ना हम आरिफ भाई से कहें कि आदिल को हमारे घर ले आए और इसी बहाने हम जवेरे को दिखा दें।
हम्म, इस घर में यूं भी तुम्हारा राज है, मैं क्या कह सकता हूं।
<laughs> मैं तुम्हारे लिए चाय ले आती हूँ।
आपके वालिदैन कहाँ होते हैं?
जी वो America में ही रहते हैं। वालिद साहब की तबीयत अक्सर ख़राब रहती है। इतना बड़ा बिजनेस है सो मुझे अकेले ही देखना पड़ता है। मेरा यहाँ कोई नहीं है, सो इसलिए मैं ख़ुद बात करने चला आया आपके पास। बस अब जल्दी से शादी हो जाए तो आपकी बेटी का America का वीज़ा बनवा दूँ मैं।
हमें सोचने के लिए कुछ वक्त चाहिए, इस्तिखारा भी तो करवाना होगा।
इस्तिखारा तो वहाँ होता है जहाँ कोई चीज़ वाज़ेह ना हो, यहाँ तो सब कुछ साफ व शफाफ है। मुझे तो आदिल बेटा बहुत पसंद आया है।
यहाँ अक्सर बिजली चले जाती है, तुम चेंज कर लो, इजी हो जाओ। मैं एक मोमबत्ती गुसल खाने में भी रख देता हूँ।
जी।
हाँ तो मैंने तुम्हें America के बारे में सब कुछ बता दिया।
इस सिगरेट की ना बदबू कुछ अजीब सी है।
ये चर्स है, तुम भी लो।
क्या क्या ये चरस है? आप आप चरस पीते हैं? मुझसे दूर रखिए प्लीज इसको।
इसमें क्या हर्ज है? America में तो इसको फैशन समझा जाता है। बड़े मज़े की गोली है। मुझे बहुत नींद आ रही है, तुम भी सो जाओ।
शादी की रात तो जिंदगी की बड़ी हसीन रात होती है, पर यहाँ तो हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा है।
हाँ हाँ Asma, दूल्हे मियाँ बहुत अच्छे हैं, यकीन जानो जहेज़ का मुतालबा भी नहीं किया। बस अब यूँ समझो कि जवेरिया बहुत जल्द America आ जाएगी।
एक बात का ख्याल रखना, America से आए लोग अक्सर मुबालगा आमेज़ी करते हैं। लड़के के बारे में मुकम्मल मालूमात तो हासिल कर ली थी ना?
हाँ हाँ, मैं तुम्हें बाद में बात करूँगी, अभी मसरूफ़ हूँ।
सुनो ज़रा रुको। जब जमील से मेरी शादी हुई थी, बताया गया था कि वो बैंक में आला दर्जे का मुलाजिम है, जबकि वहाँ उसका काम सफाई करना और चाय बनाना था।
क्या मगर तुम तो बहुत ऐशो इशरत में रहती हो।
इसलिए कि मैंने ख़ानदान की इज्जत पर आंच नहीं आने दी, किसी को नहीं बताया और ख़ुद भी एक स्टोर में मुलाजमत कर ली। फिर काम पर जाने वाली औरतों के बच्चे संभालने लगी। इस तरह मुश्किल से गुजर बसर होने लगी थी। यहाँ सब काम खुद करना पड़ता है, ससुराल वालों की खिदमत भी। बस क्या बताऊं।
जीनत, जीनत, देखो मैं सुबह नाश्ता लेके पहुंची तो आदिल गहरी नींद सो रहा था और जवेरिया चक्कर लगा रही थी और रो रो के बुरा हाल था इसका। और इसने कहा कि आदिल को बिना बताए घर लेके चलो इसे।
जवेरिया मेरी बच्ची, कल रात खैरियत से तो कटी थी ना?
अम्मी अम्मी अंधेरा ही अंधेरा था, लेकिन America में तो रोशनी रोशनी होगी ना। अम्मी मैंने मैंने वहां पे नहीं जाना। शबा खाला आप अम्मी को समझाए ना, मुझे वहां पे नहीं भेजना, मैंने मैंने वहां पे नहीं जाना। अम्मी
तुम्हारा रात को उससे कोई ताल्लुक हुआ था?
America के चर्चे होते रहे। उसने नींद की दवाई ली, ये डब्बियां देखे और चर चर्च पी के सो गया। इतनी सख्त अंधेरे में मुझे बहुत डर लगता रहा। रात भर मैं नहीं सो सकी, खाला मैं रात भर जागती रही। जैसे सहेलियों से सुना था ना, वैसे कुछ भी नहीं हुआ। अम्मी।
मैंने सारी बातें सुन ली हैं।
आपा, मुझे हमसायों ने बताया था, जब दो बरस पहले आदिल आया था ना, तो उसने उनकी एक जानने वाली बेटी से शादी की थी। वो शादी तो दो रोज में ही खत्म हो गई। लड़की ने तलाक का मुतालबा किया था और कहने लगी कि आदिल नामर्द है।
क्या? और ये सब कुछ तो मुझे अब बता रहे हो?
मुझे ये सब मालूम ना था। आज सुबह जब मैं उन लोगों के घर मिठाई देने गया तो जवेरिया और आदिल की शादी सुनकर वो बेहद परेशान हुए और मुझे उनकी साबका शादी के बारे में बताने लगे। वो पिछले साल भी आया था लेकिन लड़की ना मिली। मैंने सुना है उसने एक स्टोर खोला है, वो शादी करने के बाद उस स्टोर में अपनी बीवी को काम पे रखेगा।
जल्दी से केमिस्ट के पास जाकर ये गोलियां चेक कराओ।
अब तुम इसे बिल्कुल मत भेजना और फौरन तलाक का मुतालबा करो।
अबू अम्मी जल्दी से दरवाजा लॉक करो, कहीं आदिल आ गए जोर जबरदस्ती मुझे मुझे ले ही ना जाए।
जवेरिया, जवेरिया मेरी बच्ची, जवेरिया आंखें खोलो बेटा, आंखें खोलो।
काश तुम पर America का भूत सवार ना होता। जवेरिया की जिंदगी बर्बाद कर दी है।
जीनत से मैं पंद्रह साल बड़ी हूँ, मजाल है इसने उससे कोई मशवरा लिया हो और दो शादी से दो दिन पहले बताया।
ये समझती है कि America से आने वाला हर शख्स खास है, अमीर कबीर है, और America इस कुर्रे अर्ज़ पर दुनिया की सबसे बड़ी जन्नत है।
तुम लोग जवेरिया को मेरे बताए बगैर यहां पर ले आए।
बेटा कुछ दिन इसे यहाँ रहने दो, कल रात अंधेरे से डर गई थी।
कुछ पता भी है इसके जोड़े और जेवर पर कितना खर्च किया था मैंने?
आपको पैसे की क्या कमी है? आपका तो बहुत बड़ा कारोबार है।
तो क्या पैसा कमाना मजाक समझते हो तुम लोग? उठो जवेरिया, चलो।
छोड़ो मेरी बच्ची को।
ये आइस का पाउडर।
क्या?
अच्छा, तो क्या ये जवेरिया मेरी जासूसी कर रही थी?
आदिल, बेहतर होगा कि तुम जवेरिया को तलाक दे दो। और तुमने हमसे अपनी साबका शादी को छुपाया।
देख लूंगा मैं सबको, देख लूंगा मैं तुम सबको।
जानती हो शब्बो आपा ने क्या किया है? अपनी बेटी तलत का निकाह आदिल से पढ़वा दिया है।
क्या?
जभी तो आदिल ने इतनी आसानी से जवेरिया को तलाक दे दी।
तलत तो तलाकशुदा है, उम्र भी बत्तीस से ऊपर और शक्ल सूरत की भी बिल्कुल मामूली। क्या वो ये नहीं जानती कि आदिल नामर्द है?
शब्बो आपा बहुत शातिर हैं, सब जानती हैं। America का रिश्ता तो उनके लिए जन्नत में दाखिल होने का दावतनामा है। वो वहां खूब पैसे कमाएगी, अमरीकी शहरियत मिलते ही तलाक ले लेगी, फिर शब्बो आपा और अपने भाइयों को भी बुलवा लेगी।
यकीन नहीं आता कि एक बहन भी ऐसा कर सकती है।
मेरी मासूम बेटी शब्बो आपा और तलत के लिए America की जन्नत तक जाने के लिए एक मजबूत सीढ़ी साबित हुई।